हमने कहा था कि जो तीन पाले पानून हैं इनको वापिस लेना पड़ेगा इसलिए कहा था क्योंकि हमें मालुम था कि तीन चार बरो जो पुझी पती हैं उनकी शक्ति हिंदुस्तान के किसानों के सामने खड़ी नहीं हो सकती और वही हुआ जो तीन काले कानून थे उनको अंत में रद करना पड़ा यह किसानों की मजदूनों की सफलता है एक प्रकार से देश की सफलता है मगर जिस प्रकार से यह कानून रद किये गए बिना कोई डिसकॉशन पार्लिमेंट में इसके बाएं में चर्चा नहीं होने दी यह दिखाता है कि सरकार डिसकॉशन से डरती है और दिखाता है कि सरकार जानती है कि उन्होंने गलत काम किया और सरकार डरती है डिसकॉशन जो हमारे किसान भाई शहीद हुए उनके बारे में है वो जो 700 किसान उन्होंने अपनी जान दी उनके बारे में डिसकॉशन होना था डिसकॉशन ये भी होना था कि ये जो किसानों के खिलाफ प्रानून बनाए गए इसके पीछे किस की शक्ती की कौन सी शक्ती थी ये क्यों किये जा रहे थे क्यों बनाए गए discussion MSP पर भी होना था और जो किसानों की समस्या है उस पर होना था लखीमपूर खेरी और इनके जो Home Minister है उन पर discussion होना था वो तो सरकार ने होने नहीं दिया मगर सरकार के दिमाग में थोड़ा सा confusion है वो सोचती है कि जो गरीब लोग है किसान लोग हैं मजदूर लोग हैं उनमें कोई शक्ती नहीं उनको दबाया जा सकता है और इस एपिसोड में दिखाया है कि किसानों को, मजदूरों को, गरीब लोगों को, कमज़ोर लोगों को हिंदूस्तान में दबाया नहीं जा सकता है कि अरेजी नबाव्टेश नबाविए। वेदेशन अर्टे थे पालेट ईसरें विजाद़ी। कि अपर्मिटे विर्वाव इस पुटे इस टुटीट। that the might of three or four large crony capitalists cannot stand against the might of the Indian farmer and the Indian laborer. And that has come true. What is unfortunate is how the bills have been repealed. Without any discussion, without any conversation, we wanted to have a conversation about the forces behind these bills because these bills do not just reflect the view of the prime minister. These bills reflect the power behind the prime minister, the power of people and forces behind the prime minister. And that is what we wanted to discuss. Who actually is behind these three bills? What are the forces that are behind these three bills? We wanted to discuss MSP. We wanted to discuss Lakhinpur Kheri. We wanted to discuss the 700 farmers who died in this agitation. And unfortunately, that discussion has not been allowed. This is a reflection of the fact that the government is terrified of having this discussion. The government wants to hide. The government does not have the guts to stand up for its actions. And this is quite unfortunate. Sir, you have also had two or three demands before you. Before, you have got MSP's guarantee. The other, the GRIH RAJ Mantri, the Mishra Taini, their staff. जासर वार्टावी तो उन्वाव साओ, क्या आसए वाक्पोश लैने से अब आप की ये महीं हैं, था करीओ कानून वापस लेने से अब आप की ये ये इस पर अभी आपका प्रदॉस्त दर्माया ये तो ये तो देखिए. करजा माफी वो लंबी लाइन है लंबी लिस्ट है और वो अभी तक मतलब उनकी मांगे हैं और उनको उनका हम समर्खन करते हैं जब प्रधान मंत्री ने राश के नाम संबोधन में माफी मांग ली और आप जब तीनों कृशी कानून वापस हो गए लोग कर और रास्वरा में तो डिस्केशन की ज़रूरत क्या तो फिर सांसत की सा क्या जरूरत तो बंद कर देते हैं बंदी कर दो फिर प्राइम मिनिस्ट तो आपने कहा कि प्रधानमंत्री में ने माफी मंगी इसका मतले प्रधानमंत्री ने यह accept कि अनकी गलती के कारण से 700 लोग मारे गए उनकी गलती के कारण से यह पूरा अंडोलन हुआ हूँा है तो फिर अजर उन्होंने गल्ती एक्सेप्ट कर ली है तो फिर कंपेंसेशन देना तो परेगा राहुल जी आपना पहले कहा था कि तीनों कुशी कानून वापस लेने होंगे सरकार ने अन्तों गत्वा ये बिल वापस ले लिया देखिए जिस प्रकार से लिया है इन्होंने सबसे पहले इसमें किसानों का पांन किया है उन्होंने कहा है कि होते संगथान एक सब स्क्षों है एक ग्रूप अपर्ट को फार्मर अप्रोटेस्टिंग अगेंस बेंस दॉस है यह को ग्रूप नहीं है कि यह इंदूस्तान के सब किसान है पर आपने हिंको खालिश्कानी कहा cheapest बाभंद को इनको ग्रूप आप्र फार्मल्भ नहीं है यह पिया समझते हैं कौनसी शक्तियां इंपर आकरमन कर ली का किसान संगठन के अभी भॉड़का बैठे हुए हैं रहुल गांदी जी क्या अपील करें किसान संगठनों से क्या अपील करूंगा उनसे कोई अपील करने की जरूद नहीं है मैं यह कह रहा हूँ कि जिम्मेदार कौन है जिम्मेदार किसान संगठने के अउनने क्या गलती किये उनके 700 लोग शहीद हुए हैं उनको आपने एक साल यहाँ आप बैठा रखा है उनको घर नहीं जाने दिया आपने आपने कहा कि गलती मेरी है तो पर आप कंपेंसेशन दो हमा जाथ यहीं प्रमकिनम को जा रखाइण माध् Sच फॉरिप अन्को दो यहाँ आपने पूछाए अब बाकी लूग संतरे हैं अट भीज सनुटीजिज वुट से प्रमून कर addresses कोर अप्टि century record वाइन छेस्ट न जीट उस्ट सकी होत्व वाज वाजिन ए ड्वावावावलाम ड्सीं शॉब वाज कुछिजिस टुटे आपी यह वह जाूब रजायत टुटीजियwsミ survive it is the same forces that put a flood GST it is the same forces that didn't give any money to the poor people during covid so the question is not whether the government is going to try to pass these farm laws again the question is that the government is captured by a group, by an interest that is against the poor people of this country they will do whatever can be done to damage the future of the poor people of the country Sir is it because the U.P. and Punjab was the government was supposed to take a decision and where was the government's decision on repeal taken because of U.P. and Punjab and what do you plan to do about the MSP, you will be asking about that the decision was taken by the government because the government could not face the power, the strength of the Indian people represented in this case by the farmers and the laborers of course the idea that U.P. elections are near that must have played something in their mind last question so if they were fully in support of the farmers what were they doing for the last one year why did it take 700 dead Kisans for them to repeal these laws why is the prime minister apologizing for what if they have done nothing against the farmers why is he apologizing and on whose behalf is he apologizing so the intention the intention is bad and as i mentioned just now it is not i mean the prime minister is an instrument of these forces the prime minister is the pill of these forces these forces sit behind the prime minister these forces capture the media and they pass laws like the farm laws they do demonetization and they are inimical to the future of this country thank you very much if you like our channel please subscribe and to get notifications about news please click the bell icon